एक बार फिर से स्वागत है आप सबका यशिका's केयर पर। आज हम बात करेंगे breastfeeding के बारे में, स्तनपान के बारे में, कि जो स्तनपान है उसके क्या फ़ायदे होते हैं। स्तनपान के फ़ायदे सिर्फ बच्चे को ही नहीं होते हैं, माँ को भी होते हैं। अगर आपको breastfeeding के फ़ायदे पता होंगे तो आप कोशिश करेंगे कि अपने बच्चे को सिर्फ और सिर्फ breastfeeding ही कराएं, क्योंकि ब्रेस्ट फीड जो होता है वो माँ और बच्चे दोनों के लिए ही बहुत ज़रूरी होता है। बट कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें ब्रेस्ट फीड कराने में प्रॉब्लम आती है, दूध जो है वो बनता नहीं है, दूध आता नहीं है, तो बहुत सी प्रॉब्लम्स होती हैं जिसकी वजह से हम फार्मूला मिल्क या काउ मिल्क पर आ जाते हैं। बट हम ऐसा क्या करें कि जिससे जो breastfeeding है वो इम्प्रूव हो। तो इससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि इसके फ़ायदे क्या हैं। इसके क्या फ़ायदे होते हैं। जो ब्रेस्ट फीड होता है, जो माँ का अपना दूध होता है, वो बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि उसमें सारे ही पोषक तत्व मौजूद होते हैं। जो भी बच्चे के डेवलपमेंट, जो भी बच्चे के विकास, सिर्फ बच्चे की बॉडी का ही विकास नहीं होता है माँ के दूध से, बच्चे का जो ब्रेन है, दिमाग है, वो सबसे ज़्यादा डेवलप जो होता है वो माँ के दूध से होता है। तो जो बच्चे माँ का दूध पीते हैं उनका जो दिमाग है, उनका जो ब्रेन है, वो फार्मूला मिल्क या काउ मिल्क वाले बच्चों के अकॉर्डिंग जल्दी डेवलप होता है, क्योंकि माँ का जो दूध होता है वो बच्चे के लिए मानसिक विकास के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और जो माँ का अपना दूध होता है वो बच्चे के लिए दवाई भी होता है। जैसे बच्चे को कोई भी प्रॉब्लम होती है और आप उसे अपने दूध कंटिन्यू पिला रही हैं, पहले तो अगर आप कंटिन्यू दूध पिलाती हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं आती, इनकेस कभी प्रॉब्लम आती भी है तो अगर आप अपना दूध कंटिन्यू ही रखती हैं तो वो उससे ठीक भी हो जाता है। जैसे मान लीजिए ब्रेस्ट फीड आप कराती हैं तो मान लीजिए अगर बच्चे को गैस की प्रॉब्लम है, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है बच्चा सक कर रहा होता है, चूस रहा होता है और दूध नहीं आता, तो एयर की वजह से उसके पेट में गैस बन जाती है। तो आप क्या करें, पहले तो आप एक हींग का पेस्ट बना के बच्चे की नाभि पे रख सकते हैं, क्योंकि बच्चे ने नौ महीने तक सिर्फ अपनी नाभि से ही खाना खाया है, इसलिए कोई भी अगर बच्चे को प्रॉब्लम होती है तो हम सॉल्यूशन के लिए उसकी नाभि पे ही जो भी चीज़ें करनी होती हैं करते हैं। बट अगर बच्चे को गैस है और आप अगर अजवाइन खाती हैं, सौंफ खाती हैं, तो उससे एक तो आपका जो दूध है वो उस, वो बढ़ेगा। दूसरा क्या है, उस दूध में उसको दूध को जो पिएगा बच्चा तो उससे उस बच्चे को गैस भी नहीं होगी। तो आपके खाने से आपको भी फ़ायदा होगा और बच्चे को भी फ़ायदा होगा। खाने का जो है, आप जो प्रेग्नेंट होती हैं, मैंने इससे पहले भी एक वीडियो बनाई, इसमें मैंने बताया है कि प्रेगनेंसी में जो खाना है आपको कैसा खाना चाहिए। प्रेगनेंसी में तो आपको खाने का ध्यान रखना ही रखना चाहिए। आफ्टर प्रेगनेंसी छः महीने तक और छः महीने के बाद भी आपको अपने खाने पर इतना ज़्यादा ध्यान देना होता है, क्योंकि आपके खाने से ही बच्चे के लिए दूध जो है उसी से बनता है। तो आप अगर अच्छी चीज़ें, हेल्दी चीज़ें खा रही हैं तो जो दूध है वो भी हेल्दी ही बनेगा। तो और जो बच्चे की रोग प्रतिरोधक क्षमता है, वो भी जो हमारा breast milk है, जो हमारा दूध होता है, उससे उसकी जो इम्यूनिटी सिस्टम है वो भी स्ट्रांग होता है। देन क्या है, बच्चे को तो उसके खूब फ़ायदे होते हैं breast milk के, और वो जो breast milk है उसको पिलाने से माँ को भी फ़ायदा होता है। माँ को क्या फ़ायदा होता है, जैसे जब बच्चा पैदा होता है, जब डिलीवरी होती है हमारी, तो हमें बहुत सी प्रॉब्लम्स होती हैं, बहुत से पेन होते हैं, बहुत से घाव हमारे अंदर हो जाते हैं। उन सबको जो है रिपेयर होने के लिए जो स्तनपान है उससे बहुत हेल्प मिलती है। अगर हम बच्चे को दूध पिलाते हैं तो हमारे अंदर जितने भी हार्मोन्स होते हैं जो चेंज हो गए होते हैं वो सारे बैलेंस हो जाते हैं दूध पिलाते वक्त। और जो हमारा वज़न बढ़ जाता है प्रेगनेंसी के टाइम पे, वो भी कंट्रोल हो जाता है दूध पिलाते वक्त। क्योंकि दूध पिलाने के, जैसे जब हम बच्चे को दूध पिलाते हैं तो हमारी बहुत ज़्यादा जो कैलोरी है वो बच्चे को दूध पिलाने में जाती है। तो हमने जब प्रेगनेंसी के टाइम पे जितना हमारा वज़न बढ़ता है, प्रेगनेंसी के टाइम पे जो हमारा जितना भी वज़न बढ़ता है, दूध पिलाने के बाद जो वज़न है वो अपने आप कंट्रोल में आ जाता है। और दूध पिलाने के लिए भी हमें बहुत ज़्यादा कैलोरी की ज़रूरत पड़ती है। दूध बनने के लिए भी कैलोरी की ज़रूरत पड़ती है। दूध बनने के लिए बहुत सी चीज़ें हैं जो आप कर सकते हैं जिससे जो आपका दूध है वो ज़्यादा बढ़ भी सकता है और उसको आने में हेल्प भी हो सकती है। तो ये तो हो गए फ़ायदे कि जो बच्चे को आप दूध पिलाते हैं उसके फ़ायदे बच्चे को भी हैं और आपको भी हैं। बच्चे को फ़ायदा ये है कि जो बच्चे का इम्यूनिटी सिस्टम है और जो ब्रेन है, जो बॉडी का जितना भी डेवलपमेंट है, वो सारा जो माँ के दूध से बहुत जल्दी होता है और बहुत अच्छा होता है। देन माँ को भी फ़ायदा होता है। माँ को ये फ़ायदा होता है कि जो ब्रेस्ट कैंसर हमें हो सकता है, अगर हम breastfeeding कराते हैं तो हमें ब्रेस्ट कैंसर भी नहीं होगा, उसके चांसेस भी कम हो जाते हैं, कम क्या ख़त्म ही हो जाते हैं पूरे। इसलिए breastfeeding माँ के लिए और बच्चे के लिए दोनों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आशा करती हूँ कि मेरी जो वीडियो है वो आपको अच्छी लगी होगी, उससे आपको हेल्प मिली होगी। तो Please मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और Please comment करना ना भूलें। Thanks to watching my full video.